हेलो फ्रेंड्स, मैं Mukesh Baranwal एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर आप सबों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सब स्वस्थ होंगे, कुशल होंगे। और आज की इस क्लास में हम सब viswa itihas के अंतर्गत बात करेंगे मुसोलिनी के बारे में। और मुसोलिनी की जो विचारधारा है उस विचारधारा को फांसीवाद कहकर पुकारा जाता है। तो ये जो फांसीवाद है, नाजीवाद है, ठीक है, और साथ में हिटलर और मुसोलिनी की अगर हम बात करें तो ये सब वास्तव में क्या है, इस बात को हम समझने की कोशिश करेंगे। विशेषकर आज के सेशन में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे फांसीवाद और मुसोलिनी के बारे में, यानी कि यह इटली से जुड़ी हुई एक व्यवस्था है और 1919 ईस्वी में पेरिस के शांति सम्मेलन के पश्चात से लेकर उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में सेकेंड वर्ल्ड वार के प्रारंभ के, के समय तक जो विश्व की इतिहास, विशेषकर यूरोप के इतिहास की अगर हम बात करें तो वहां पर जो डिक्टेटरशिप या अधिनायकवादी जो सत्ता की स्थापना हुई थी विशेषकर इटली और जर्मनी में, उसने निश्चित रूप से जो है विश्व के इतिहास को गहरे अर्थों में प्रभावित किया। और सबसे बड़ी बात कि 1919 में पेरिस शांति सम्मेलन में हम सब कह सकते हैं कि इकट्ठे इस वजह से हुए कि फिर से इस तरह के युद्ध जो है, जो कह सकते हैं कि जो मानव के नरसंहारक जो युद्ध है, ऐसे युद्धों को फिर से नहीं होने देना है। इस कामना के साथ पेरिस में शांति सम्मेलन में हम सब उपस्थित हुए थे। विश्व के जो कह सकते हैं कि प्रमुख जो विजेता राष्ट्र थे वो सब उपस्थित थे, लेकिन उनकी जो चाहत थी उस चाहत का कह सकते हैं कि चाहत की पूर्ति नहीं हो पाई। और इस वजह से फिर क्या होता है कि जो विषम परिस्थितियां होती है, चाहे वो वर्साय की संधि की बात करें, चाहे चाहे कह सकते हैं कि वीमर का संविधान की बात करें, जो तमाम तरह की जो स्थिति आई, ठीक है। और 1917 ईस्वी में जो रशियन रिवॉल्यूशन हुआ और जो विशेषकर पूर्वी यूरोप में जो साम्यवाद का जो प्रभाव, जो असर धीरे धीरे बढ़ने लगा था, वो कहीं ना कहीं पूरे दुनिया के इतिहास को, विशेषकर यूरोप के इतिहास को प्रभावित कर रहा था। तो वो सारी जो परिस्थितियां हैं ना, उन सारी परिस्थितियों को हम सब समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। उन सारी परिस्थितियों को हम सब समझने की कोशिश करेंगे आज के सेशन में। और हम सब ये जानने की कोशिश करेंगे कि जो फांसीवाद है वो फांसीवाद के उदय के कारण क्या थे। सबसे पहले हम सब इस बात को समझेंगे कि जब हम डिक्टेटरशिप की बात करते हैं तो जो डिक्टेटरशिप होता है वो डिक्टेटरशिप क्या होता है, जिसे हिंदी में हम अधिनायकवादी कहते हैं, ठीक है। इसी तरह से हम लोग इस बात को समझने की कोशिश करेंगे कि जो फांसीवाद है, है ना, वो फांसीवाद क्या होता है। फांसीवाद जो शब्द है उस शब्द की व्युत्पत्ति कैसे हुई, इस बात को समझने की कोशिश करेंगे। और साथ में हम सब समझने की इस बात की भी कोशिश करेंगे कि जो फांसीवाद है, ठीक है, उस फांसीवाद के जो उद्देश्य थे वो उद्देश्य क्या थे। एक प्रकार से आप समझ जाइए कि 1919 से उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी के बीच अगर आप देखें तो इटली और जर्मनी में दो विचारधाराएं आती है डिक्टेटरशिप का या, या कह सकते हैं टोटेलिटेरियनिज्म जिसको हम कहते हैं ना। टोटेलिटेरियनिज्म जो है मतलब हो गया एक प्रकार से अधिनायकवादी, एक तरह से सर्वसत्ताधारी जो एक विचारधारा जो उत्पन्न हुई थी, उस विचारधारा के आ, कह सकते हैं कि उसका हम लोग कारण तो समझेंगे और साथ में हम लोग ये भी देखेंगे कि इटली के अंदर भी अगर आप देखिएगा तो प्रथम विश्व युद्ध की परिस्थितियों में जो सरकार थी, ठीक है, उस सरकार के जो डिसीजन थे वो डिसीजन कैसे थे विश्व युद्ध के संदर्भ में। और जैसा कि हमने कई बार आपको बताया इस दौरान जो है, इस दौरान viswa itihas की क्लास में, उसमें हमने इस बात को समझाने की कोशिश की थी कि जो प्रथम विश्व युद्ध है वो दो गुट में हुआ था, है ना। दो गुट में एक था ट्रिपल अलायंस था और दूसरा ट्रिपल एंटेंटे थे, है ना। और उस दो ग्रुप में जब हम कहते हैं कि युद्ध हुआ तो उसमें ट्रिपल अलायंस में इटली जो पहले ट्रिपल अलायंस में था, पहले वो जर्मनी और ऑस्ट्रिया के ग्रुप में था, लेकिन 1915 ईस्वी में एक प्रकार से इन वक्त में पाला बदलकर वो क्या है कि वो मित्र राष्ट्र के साथ शामिल हो गया, ठीक है। तो मित्र राष्ट्र के साथ शामिल हो गया, उसकी जो कामना थी, जिस कामना के साथ और ब्रिटेन और फ्रांस ने उसके इस कामना के युद्धोपरांत कह सकते हैं कि फलीभूत होने की जो होने का जो वायदा किया था वो युद्ध के बाद नहीं हो पाता है, ठीक है। युद्ध जब खत्म हो जाता है तो इटली की जो कामना थी पेरिस शांति सम्मेलन में, जैसे कि हमने आपको बताया था कि वहां पर ऑरलैंडो भी, इटली का प्रधानमंत्री ऑरलैंडो भी उपस्थित था, लेकिन क्या होता है कि बीच में वो छोड़कर चला जाता है, ठीक है। तो छोड़कर चले जाने का क्या कारण है, ये सारी बातें हमने आपको बताई, उसको किस तरह से निराशा हाथ लगी और वो जो निराशाजनक जो वातावरण था, जो परिस्थितियां थी, उन परिस्थितियों में कह सकते हैं कि सबसे पहले ये ध्यान रखिएगा, सबसे पहली जो विचारधारा आई थी उस निराशावाद के वातावरण से इटली को बाहर निकालने के लिए वो वो जो है वो विचारधारा साम्यवाद की थी, ठीक है, वो साम्यवादी विचारधारा थी। लेकिन क्या होता है कि साम्यवादी विचारधारा भी जो है वो क्या है कि उस इटली को जो खराब होती जो आर्थिक स्थिति थी, जो कह सकते हैं कि जो माली हालात वहां के खराब हो चुके थे और साथ में वहां के लोग जो निराश और हताश थे, जो एक तरह से जिनका स्वाभिमान डिगा हुआ था, जो कहीं ना कहीं जो है एक तरह से कह सकते हैं कि आ, कि उनकी जो उनका जो विश्वास था वो विश्वास अपनी सरकार से उठने लगा था। तो वो जो एक मतलब कह सकते हैं कि इस तरह की जो परिस्थितियां थी उससे उभारने की जो कोशिश साम्यवाद की हो रही थी वो भी उसमें सफल नहीं रहा। तब जाकर फिर क्या होता है कि फांसीवाद का उदय होता है। तो ये सारी एक परिस्थिति है जिसको हमें समझना है। उम्मीद करता हूं कि आप सब फटाफट जो है जुड़ रहे होंगे।
वैभव सिंह जी, महेंद्र प्रजापति, आकाश पांडे जी, जितने भी लोग उपस्थित हैं सबका आज के सेशन में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। ठीक है, और ये सब, ये first world war से लेकर सेकेंड वर्ल्ड वार तक ये छोटी-छोटी जो घटनाएं हैं, छोटी-छोटी घटनाएं कहने का मतलब ये है कि ये सब जैसे कि Paris का शांति सम्मेलन हुआ, वर्साय की संधि हो गई, सेव्र की संधि हो गई, ठीक है, इसके बाद बीमर संविधान बना, इसके बाद LOCARNO की संधि होती है, ठीक है, इसी तरह से जो है फिर क्या होता है कि फांसीवाद का उदय, नाजी, नाजीवाद का उदय, इसी बीच 1917 का रशियन रिवॉल्यूशन होता है। ये सब अगर देखा जाए तो ये first and second world war के, first world war के दौरान भी 1917 में रशियन रिवॉल्यूशन हुआ, बाद में ये सारी जो स्थिति आई, ये सारी जो घटनाएं घटित हुई, इंसिडेंट्स हुए, ये सब किसी ना किसी रूप में जो है दूसरे विश्व युद्ध की पृष्ठभूमि को जो है तैयार करता है। तो इसी वजह से आज के सेशन की अगर हम बात करें तो हम लोग सबसे पहले इसी बात को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है, फांसीवाद और मुसोलिनी, ठीक है, फांसीवाद और मुसोलिनी। तो देखिए फांसीवाद की अगर हम बात करें तो एक वर्ड है टोटेलिटेरियनिज्म, ठीक है। टोटल, टोटेलिटेरियनिज्म क्या होता है कि वो एक व्यक्ति के अंदर सारी सत्ता जो है वो क्या करता है कि उसको समाहित कर देता है, यानी कि वो जो है ऑल इन ऑल हो जाता है, वही कार्यपालिका, वही विधायिका, वही न्यायपालिका। और साथ में क्या होता है कि जो व्यक्ति होता है उस व्यक्ति की जो अपनी एंटिटी होती है, अपनी जो सत्ता होती है, वो सत्ता उसी अधिनायक जो होता है, जो डिक्टेटर होता है, उस डिक्टेटर में समाहित कर दिया जाता है। यानी कि डिक्टेटर जो होते हैं, जो टोटलिटेरियनिज्म से जो है विचारधारा से प्रभावित होते हैं, वो ये कहते हैं कि जो मैं कह रहा हूं बस वही जो है वो सही है, इसमें किसी तरह का इफ और बट नहीं है। जनता या नागरिक का जो काम है वो काम केवल और केवल ऐसे डिक्टेटर के जो आदेश, जो अनुदेश, जो आज्ञाएं होती है, उन आज्ञाओं का अनुपालन करना ही जो है वो क्या है कि एकमात्र परम कर्तव्य जो है वो क्या है कि नागरिकों का होगा, ठीक है। ये जो है फासिज्म की जो है बात करते हैं, जो फासिज्म, नाजीवाद, नाजीवाद, ये सब के सब जो है ना इसी अधिनायकवाद का जो है उदाहरण माना जाता है। जस्ट लाइक आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं, ठीक है। ये है अधिनायक, अधिनायकवाद, ठीक है, ये है टोटली, टोटलिटेरियनिज्म, ठीक है, अधिनायकवाद। और अधिनायकवाद की अगर हम बात करें तो एक जो है germany, ठीक है, और दूसरा हो जाएगा इटली। तो जो germany में है वो क्या है, नाजीवाद है, और इटली में जो है वो क्या हो जाएगा, फांसीवाद।
ठीक है, germany में कौन इसको लीड कर रहा था? hitler। और इटली में इसको नेतृत्व कौन कर रहा था इसका? मुसोलिनी, मुसोलिनी। ठीक है, तो जो अधिनायकवाद है ये टोटलिटेरियनिज्म की बात करता है। ठीक है, अगर इसको हम हेगल की विचारधारा से कंपैरिजन करें, ठीक है, अगर इसका, अगर हम देखें तो हेगल की विचारधारा से इसका कंपैरिजन करें, ठीक है, हेगल भी germany के ही फिलोसफर हुआ करते थे और हेगल जो है ना, इनकी जो विचारधारा है वो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो फांसीवाद या नाजीवाद की जो विचारधारा है उस विचारधारा से एक प्रकार से मिलती जुलती है। और वो विचारधारा क्या है कि वो राज्य को, हेगल क्या करता है कि राज्य को ये ध्यान रखना है कि यह मतलब एक तरह से ईश्वर का, ईश्वर का पार्थिव रूप मानता है। ठीक है, ईश्वर का क्या मानता है? पार्थिव रूप मानता है। और जो ईश्वर का पार्थिव रूप यानी कि राज्य जो है, एक प्रकार से आप ये कह सकते हैं कि वो इस धरती पर एक प्रकार से क्या है कि वो ईश्वर का रूप है। ठीक है, जस्ट लाइक आप बलबन की बात करिए कि बलबन जो है वो क्या कहता था, वो कहता था कि सुल्तान जो है वो इस धरती पर अल्लाह का प्रतिनिधि है, नियाबत खुदाई है, अल्लाह का नूर है, अल्लाह का प्रकाश है, जिसको जिल्ले इलाही भी कहा गया। ठीक है, अल्लाह का नूर है, अल्लाह का प्रकाश है, जिल्ले इलाही है। ठीक है, तो बलबन जो है इसीलिए वो इस आधार पे ये कहता था कि चूंकि सुल्तान इस धरती पर अल्लाह का प्रतिनिधि है, इसलिए अल्लाह, इसलिए सुल्तान के द्वारा दिया गया कोई भी आदेश अल्लाह का एक प्रकार से आदेश है और सुल्तान के आदेशों का अवज्ञा करना एक प्रकार से अल्लाह के आदेशों की अवज्ञा करना है। तो एक तरह से अगर हम देखें, इसके साथ थोड़ा सा कंपैरिजन करें तो हम ये पाएंगे कि लगभग ऐसी ही विचारधारा थी, लेकिन बलबन की जो है वो कह सकते हैं कि वो उतना जो क्रुएलिटी जो फांसीवाद और नाजीवाद में देखने को मिला, बलबन उसको एक तरह से बहुत ही क्रूर रूप नहीं दिया, दिया। उसने केवल इतना कहा कि सुल्तान का पद विशिष्ट पद होने की वजह से आम लोगों से उसका किसी तरह का के, की कोई तुलना नहीं है, उसका किसी तरह से कोई संबंध नहीं है, और वो जो है वो क्या है, आम लोगों से मिलना पसंद नहीं करता था, है ना। लेकिन उसका जो मकसद था ना, वो मकसद क्या था, उसके उदय की जो पृष्ठभूमि थी वो पृष्ठभूमि इसकी पृष्ठभूमि नहीं है। ठीक है, बलबन की जो पृष्ठभूमि है वो उदय की कि सुल्तान की प्रतिष्ठा लुप्त हो चुकी थी, सुल्तान की खोई हुई प्रतिष्ठा को वो वापस लाना चाहता था। साथ में चूंकि उसने अपने अपने जो है वो कह सकते हैं कि दामाद की हत्या करके गद्दी को प्राप्त किया था, तो इस वजह से हत्यारे शासक का जो एक स्टिग्मा, जो एक धब्बा उसके ऊपर लगा हुआ था, उस धब्बे को वो कह सकते हैं कि वो धुलना चाहता था। ठीक है, तो कहने का मतलब है कि बलबन की जो फिलोसॉफी थी, उसका जो कह सकते हैं कि डिवाइन थ्योरी ऑफ किंगशिप था, वो एक तरह से कह सकते हैं कि जिसके अंतर्गत सुल्तान को यानी राज्य को इस धरती पर खुदा का प्रतिनिधि, ईश्वर का प्रतिनिधि मानने की जो बात थी, वो भी एक प्रकार से हेगेल जो ये कहता है, वो कहता है कि राज्य जो है वो ईश्वर का क्या है, पार्थिव रूप है, और ईश्वर का पार्थिव रूप है तो सब लोग जो है एक तरह से जो नागरिक है उसके पास अपने स्वतंत्र रूप से कार्य करने की कोई गुंजाइश नहीं है। राज्य ने जो आदेश दिया यानी कि वो ईश्वरीय आदेश है, और उस ईश्वरीय आदेश का अनुपालन करना प्रत्येक नागरिक का जो है वो क्या बनता है, फर्ज बनता है। ठीक है ना, क्योंकि वो ईश्वर का पार्थिव रूप है इसलिए वो जो कहेगा वो सही कहेगा, और उसके आदेशों की अवज्ञा करने की जो है वो क्या है कि आ, कह सकते हैं कि ताकत है, ताकत जो है वो नागरिकों में नहीं है। ठीक है, तो ये एक प्रकार से क्या होता है कि एक व्यक्ति के अंदर सारी ताकत के समावेश की बात करता है। ठीक है, तो अधिनायकवाद जो है एक प्रकार से ये हो जाएगा अधिनायकवाद, है ना, और ये हो जाएगा सर्वसत्ताधिकारी, सर्वसत्ताधिकारी। ठीक है, टोटलिटेरियनिज्म यही है, ठीक है ना। और आप समझ जाइए कि एक व्यक्ति के अंदर जब सारी ताकत आप दे दोगे, है ना, फ्रेंच दार्शनिक मॉन्टेस्क्यू जो है वो क्या कहते थे, उन्होंने कह सकते हैं कि उन्होंने ही सबसे पहली बार जो है सेपरेशन ऑफ पावर्स की बात करी थी, है ना। उन्होंने ये कहा था कि एक ही व्यक्ति के अंदर कह सकते हैं कि कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका के सारे अधिकार अगर समाहित कर देंगे तो वो व्यक्ति क्या हो सकता है कि निरंकुश, वो तानाशाह हो सकता है। इसलिए फ्रेंच दार्शनिक मॉन्टेस्क्यू ने जो है उन्होंने ये कहा कि कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका, ये जो तीन अलग-अलग तरह के काम है वो अलग-अलग जो है संस्था के द्वारा किया जाना चाहिए, अलग-अलग उसकी एक व्यवस्था होनी चाहिए और एक दूसरे से घुला मिला नहीं होना चाहिए। तो वो इसलिए फ्रेंच दार्शनिक मॉन्टेस्क्यू ये बात कहता था क्योंकि वो जानता था कि अगर एक व्यक्ति के अंदर सारी ताकतें दे दोगे तो व्यक्ति का दिमाग खराब हो सकता है, वो तानाशाही हो सकता है, उसका मिसयूज कर सकता है और तबाही मचा सकता है। और इसीलिए जो है, और फिर पूरी दुनिया में आप जो देखते हो लोकतांत्रिक व्यवस्था में, वहां पर आप क्या देखते हैं कि वहां पर विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका तीनों एक अलग-अलग एंटिटी के रूप में जो है वो क्या है कि काम करता है ना। तो जस्ट लाइक इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि अगर अधिनायकवाद है तो इसका मतलब है कि ये लोकतांत्रिक विचारधारा के विरुद्ध होगा। अगर हम कह सकते हैं कि कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका अगर वो सेपरेशन ऑफ पावर्स का एंटरटेन करता है तो इसका मतलब है कि एक लोकतांत्रिक व्यवस्था है। ठीक है, तो यानी कि हम ये कह सकते हैं कि सर्वसत्ताधिकारी, अधिनायकवादी ये सब जो है लोकतंत्र के क्या होंगे, विरोधी होंगे, लोकतंत्र के, के विरोधी।
ठीक है, इसमें क्या होगा कि सारी शक्तियां, सारी शक्तियां एक ही व्यक्ति के अंदर समाहित। ठीक है, सारी शक्तियां एक ही व्यक्ति के अंदर जो है वो क्या होता है, समाहित होता है। ठीक है, ठीक है, लिख लिया, एक ही व्यक्ति के अंदर समाहित होता है। ठीक है, ठीक है, सर्वसत्ता जो वाद है, ठीक है, सबसे पहले जो है ना ये चीज समझिए कि ये क्या है, इसकी जो विशेषताएं होती है, इसके जो फीचर्स होते हैं, इसके जो करेक्टरिस्टिक्स होते हैं, ठीक है, इसके जो विशेषताएं हैं यानी फीचर्स, ठीक है, इसकी जो विशेषताएं हैं सर्वसत्तावाद या अधिनायकवाद की, इसमें जो है नागरिक या व्यक्ति की गतिविधियों पर पूर्ण नियंत्रण हो जाता है। नागरिक या व्यक्ति की गतिविधियों पर पूर्ण नियंत्रण, यानी कि ये अपना सारा फ्रीडम जो है वो क्या करता है कि वो नष्ट कर देता है, ये चीज ध्यान रखना। ठीक है, इसमें क्या होगा, एक दलीय शासन की व्यवस्था होगी, एक दलीय शासन, कोई विपक्ष नहीं, सब के सब सत्ता पक्ष ही होगा। ठीक है, नागरिक या व्यक्ति की गतिविधियों पर पूर्ण नियंत्रण, एक दलीय शासन प्रणाली होगा। ठीक है, एक दलीय शासन प्रणाली, ठीक है, कठोरतम, कठोरतम सेंसर, सेंसर व्यवस्था होगी। ठीक है, एक दलीय शासन प्रणाली, कठोरतम सेंसर व्यवस्था। ठीक है, ठीक है, इसके बाद गुप्त पुलिस शासक में सारी शक्तियां, सारी शक्तियां अंतर्निहित होना, अंतर्निहित होना।
ठीक है, यानी सर्वसत्तावाद। देखिए एक बात ये समझ लीजिए कि यहां पे देखिए क्या लिखा हुआ कि नागरिक या व्यक्ति की गतिविधियों पर पूर्ण नियंत्रण हो जाता है, किसका? राज्य का नियंत्रण हो जाता है। ठीक है, यहां पर यह चीज समझ लीजिए कि अगर राज्य का कंट्रोल है और ना और व्यक्ति को किसी तरह की कोई आजादी नहीं है, उसका राइट टू जो कहते हैं कि क्रिटिसाइज, यानी कि जो आलोचना करने का जो अधिकार है, वो अधिकार अगर आप जनता से छीन लेते हो तो फिर एक प्रकार से आप ये समझ जाइए कि एक प्रकार से वो नागरिक कहलाने का कोई हक नहीं है। ठीक है, यहां पर जो है तब फिर वो राजा और प्रजा में क्या होता था कि राजा जब राजतंत्रीय शासन की व्यवस्था थी वहां पे प्रजा नागरिक नहीं होता था, क्योंकि नागरिक होने का मतलब है कि आपको देश के पॉलिटिकल सिस्टम में शामिल कर लिया गया और आप सरकार की जो नीतियां हैं उन नीतियों की प्रशंसा और नीतियों की आलोचना कर सकते हैं। ठीक है, आप उसके विरुद्ध जो है वो बातें कर सकते हो। ठीक है, तो वो एक प्रकार से डेमोक्रेटिक जो सिस्टम है उस सिस्टम में होता है, वहां पर जो है वो नागरिक हो जाते हैं। लेकिन अगर मोनार्कियल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट की बात करते हैं, राजतंत्रीय शासन की व्यवस्था की बात करते हैं, तो वहां पर जो व्यक्ति होता है वो नागरिक नहीं होता, वहां पे प्रजा होता है। और प्रजा का मतलब राजा का चुनाव नहीं कर सकता है, प्रजा का मतलब राजा के आ, कह सकते हैं कि गलत नीतियों की आलोचना नहीं कर सकते। लेकिन जब हम नागरिक की बात करते हैं तो वो क्या करेगा, उसको वोट देने का अधिकार होगा, राजा को या जो भी देश के प्रधान उनको चुनने का अधिकार होगा, उनके द्वारा किए गए कृत्यों की जो है वो आलोचनात्मक परीक्षण कर सकता है, उन्हें विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता होगा, फ्रीडम टू एक्सप्रेशन होगा, है ना, freedom to move, freedom to work, ये सब उसमें होगा। लेकिन जब हम इसकी बात करेंगे, ठीक है, जब हम सर्वसत्तावाद की बात करेंगे तो यहां पे नागरिक का शब्द का प्रयोग ही गलत है। क्यों? क्योंकि वहां पर जब आप खुलकर आलोचना नहीं कर सकते, वहां की पॉलिटिकल सिस्टम में आप शामिल नहीं है, तो आप जो है, जो राजा है वो सब कुछ है, डिक्टेटर है, तानाशाही है, निरंकुश है, उसके ऊपर किसी तरह का कोई अंकुश नहीं है, तो वहां पर नागरिक कहना जो है वो सही। और व्यक्ति की जो गतिविधियां होती है उन गतिविधियों पर राज्य का पूरा नियंत्रण हो जाता है। एक दलीय शासन प्रणाली, एक दलीय शासन प्रणाली में क्या होगा कि एक ही दल है वही हर बार जीतेगा ना, उसका कोई विपक्ष नहीं होगा, विपक्ष नहीं है तो आलोचना करने की कहीं कोई जो है कह सकते हैं कि गुंजाइश नहीं होगी। और फिर सरकार जो काम कर रही है बस कर रही है, उसका कोई प्रोस एंड कॉन्स का मूल्यांकन करने वाला कोई नहीं है, ठीक है ना। तो जस्ट लाइक क्या है कि एक दलीय शासन प्रणाली होगा। कठोर सेंसर व्यवस्था कहने का मतलब ये है कि जैसे न्यूज़पेपर है, न्यूज़पेपर में उस सत्ता की आलोचना नहीं होनी चाहिए। न्यूज़पेपर के प्रकाशन के पूर्व या किसी भी तरह का कोई भी चीज जो है, कोई भी वीडियो ऑडियो कुछ भी होता है, अगर प्रिंट और कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनिक कोई भी मीडिया, उसमें जो कुछ भी प्रसारित होगा वो उसमें सबसे पहले वो क्या होगा कि उसकी, उसकी जो है पड़ताल की जाएगी। वो एक कठोर सेंसर व्यवस्था के थ्रू जो है वो गुजरेगा और अगर सरकार के विरुद्ध उस व्यक्ति, उस अधिनायक के विरुद्ध अगर कोई बात है तो वो उसको सेंसर्ड किया जाएगा और जो भी इस तरह की बात करेगा वो उसको, उसको जो है सजा दिया जाएगा, उसको पनिश किया जाएगा, ठीक है। और राजा जो है यहाँ पर एक प्रकार से क्या होता है कि गुप्त पुलिस वगैरह सब, ठीक है, ये सब चीजें चेक करने के लिए कि कौन क्या है कि राजा के आदेश के विरुद्ध जो है कोई कार्य करता है, तो ये सारी चीजें जो होती है ये हो जाएगा फांसीवाद का इसका उद्देश्य हो जाएगा, ठीक है। तो यही है सर्वसत्तावाद, ये हो गया सर्वसत्तावाद। अब सर्वसत्तावाद के भी जो है अगर आप देखिए उन्नीस सौ उन्नीस और ये जो है उन्नीस सौ उनतालीस है, ठीक है, ये दो विश्व युद्ध के बीच की बात है, ठीक है ना, दो विश्व युद्ध के, के बीच की बात है, की बात, ठीक है। तो जो अधिनायक है ये जो है फांसीवाद है और ये नाजीवाद है, ठीक है। अभी तो है नाजीवाद छोड़ दे रहे हैं, फांसीवाद की बात करते हैं, ठीक है ना। तो देखिए जब हम फांसीवाद की बात करते हैं ना, फांसीवाद इसको इंग्लिश में क्या कहेंगे, फासिज्म, ठीक है। ये फासिज्म जो शब्द है ना, ये ध्यान रखिएगा, ये फेसियो वर्ड से निकला है, ये इटालवी वर्ड है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। ये क्या है, एक इटालवी शब्द, ठीक है। ये फेसियो जो है इटालवी शब्द है और इटालवी शब्द एक तरह से क्या है कि लकड़ी का गट्ठर है, ठीक है, और कुल्हाड़ी, ठीक है। लकड़ी का इसका जो सिंबल है, ये सिंबल जो है वो क्या होगा, लकड़ी का गट्ठर व कुल्हाड़ी, ठीक है, लकड़ी का गट्ठर व कुल्हाड़ी हो जाएगा, ठीक है। ऐसे इसका तात्पर्य क्या होता है, समूह, ग्रुप। तो यहां पे देखिए क्या है कि ग्रुप यानी कि एक प्रकार से यह समझ लीजिए कि यह शक्ति का प्रतीक है, यह है शक्ति का, का प्रतीक, ठीक है, एक प्रकार से शक्ति का प्रतीक है। विजय, विजय, अनुशासन व निरंकुशता का प्रतीक, निरंकुशता का प्रतीक है। समझ में बात आ रही? लकड़ी का गट्ठर का मतलब है एकदम एकजुट, एकजुट, विजय, अनुशासन, शक्ति, ताकत, इस सब का प्रतीक जो है माना जाता है फैसियो, ठीक है ना। तो देखिए क्या हुआ था, फैसियो, फासिस्ट, फासिज्म, है ना, ये सब क्या है। तो फैसियो जो है सबसे पहले ये समझिए कि इसमें जो है ना इटली में आप देखिएगा उदय के, के, के अगर हम पृष्ठभूमि को समझें, ठीक है, इटली, इटली में आप जो है तीन तरह की सरकार समझिए। आप जो है उन्नीस सौ, उन्नीस सौ उन्नीस, ठीक है, इसके बाद एक सरकार, फिर 1932-33 ईस्वी में एक सरकार, ठीक है, ये बीच में देखिएगा ये आएगा समाजवाद या साम्यवादी सरकार। यहां पर एक सरकार जो है युद्धकालीन, युद्धकालीन सरकार, और ये जो है यहां पर हो जाएगा फांसीवाद, ठीक है। अब यहां पे देखिए कि 1914-15 ईस्वी में, ठीक है ना, इटली का जो कह सकते हैं ना कि इटली जो है पहले ऑस्ट्रिया और जर्मनी के खेमे में शामिल था, ट्रिपल अलायंस में शामिल था, ठीक है, यानी मित्र राष्ट्र नहीं, सॉरी केंद्रीय, केंद्रीय जो है वो क्या है कि शक्ति या केंद्रीय गुट में जो है वो शामिल था। लेकिन क्या होता है उसके पहले जो है ट्रिपल अलायंस और वही बाद में जाकर क्या होता है ना केंद्रीय शक्ति में कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन उससे इटली जो है वो बाहर होकर वो चला जाता है मित्र राष्ट्र के खेमे में। और क्यों चला जाता है ये हमने आपको बताया था, उसके पीछे जो रीजन होता है वो रीजन क्या होता है, वो रीजन होता है एक प्रकार से कि समझ जाइए कि वो रीजन जो होता है वो रीजन ये होता है कि इटली की कुछ आकांक्षाएं थी, कुछ महत्वाकांक्षाएं थी, ठीक है ना, और वो उसको कुछ राज्य, कुछ क्षेत्र चाहिए था, कुछ टेरिटरी चाहिए था। तो उसके लिए क्या था कि जो ऑस्ट्रिया और जर्मनी जो था वो क्या है कि उसके बीच तालमेल जो है बहुत बेहतर था।
और वो जो है वो क्या है कि आ, कि इटली को छोड़कर अपनी सारी बातें वो कर रहा था, क्षेत्र का युद्धोपरांत क्या होना है क्या नहीं होना है, वो सारी बातें ऑस्ट्रिया और जर्मनी खुद, कहने का ट्रिपल अलायंस था, लेकिन जर्मनी ऑस्ट्रिया में दूसरे दोनों के बीच मतलब कह सकते हैं तालमेल बेहतर था, लेकिन इटली के साथ उसके तालमेल सही नहीं थे। और जो क्या युद्धोपरांत क्या बंटवारा बंटवारा के उसमें कहीं पर भी इटली को शामिल ना कर इन दोनों ने आपसी मतलब जो है बातचीत में उसको तय कर लिया। तो इटली को धीरे धीरे क्या है कि ये समझ में आने लगा कि ये ट्रिपल अलायंस तो है, लेकिन ये ऑस्ट्रिया और जर्मनी का ही जो है वास्तव में उसका असर ज़्यादा है और इटली को वो कोई वेटेज नहीं दे रहा है। तो इस बीच क्या होता है कि 1915 ईस्वी में ब्रिटेन और फ्रांस के साथ लंदन में उसकी एक गुप्त संधि होती है, ठीक है। और वो गुप्त संधि के अंतर्गत ब्रिटेन और फ्रांस ने युद्धोपरांत इटली जो की जो कामना वाले क्षेत्र है उस क्षेत्र को देने की जो है वो क्या है कि वायदा करता है, है ना। और इसके बाद क्या होता है, 1915 में ऑस्ट्रिया के विरुद्ध इटली जो है वो मित्र राष्ट्र के खेमे में शामिल हो जाता है, ठीक है। वो युद्ध चलता है और आपको पता है कि मित्र राष्ट्र उसमें जीत जाता है। तो मित्र राष्ट्र जब जीत जाता है, ठीक है ना, मित्र राष्ट्र जब जीत जाता है तो बात फिर क्या पेरिस शांति सम्मेलन की होने लगी, क्योंकि भाई युद्ध में इतना ज़्यादा कह सकते हैं कि नुकसान हुआ था जन और धन की, ठीक है, कि कि जो है व्यक्ति खुद ये मतलब इस बात की कोशिश कर रहा था कि फिर से इस तरह का कोई भी युद्ध ना हो, भगवान न करे ऐसी कोई स्थिति उत्पन्न हो कि फिर से इस तरह का युद्ध से पाला जो है पूरे दुनिया के इंसान को करना पड़े। तो इस वजह से पेरिस शांति सम्मेलन होता है। लेकिन वहां पर जो कामना होती है इटली की, जो प्रधानमंत्री इटली का ऑरलैंडो रहता है ना, तो क्लिमांशु फ्रांस का रहता है, तो वो जो है आप देखिएगा कि जर्मनी की अगर हम बात करें है ना, जर्मनी हो या फिर जो है वो क्या है कि इटली हो, इसमें जो है मतलब कह सकते हैं कि जो क्लिमांशु जो फ्रांस है, उस फ्रांस की आप एक प्रकार से देखिए तो मतलब दोनों की नाराजगी का एक बहुत बड़ा कारण फ्रांस था। तो क्लिमांशु या कह सकते हैं कि ब्रिटेन, उसने जो है जो वायदा किया था लंदन की गुप्त संधि के अंतर्गत, इटली को उस वायदे के हिसाब से जो क्षेत्र चाहिए था वो क्षेत्र उसे नहीं मिला। तो वो ऑरलैंडो क्या करता है कि वो बीच में ही पेरिस शांति सम्मेलन को छोड़कर चला जाता है, ये आपको पता है, ठीक है ना। जब चला जाता है तो फिर क्या होता है, लेकिन क्या होता है, एक तो देखिए मतलब प्रॉब्लम क्या आई, युद्धकालीन जो सरकार थी उस सरकार के साथ देखिए क्या क्या मतलब जो है दिक्कतें आई। अगर उसको आप पूरे अच्छे तरह से समझ जाओगे ना तो आप बहुत सरलता से फांसीवाद के उदय का कारण आप समझ जाओगे, ठीक है ना। तो और तब अब क्या हुआ कि वो ऑरलैंडो छोड़कर चला जाता है। तो सबसे पहला नुकसान क्या हुआ है ना, सबसे पहला नुकसान ये हुआ कि इटली जो सोचकर ट्रिपल अलायंस का पाला बदलकर मित्र राष्ट्र में शामिल हुआ था, उसकी वो मनोकामना पूरी नहीं हो सकी। ठीक है, तो पहला झटका तो यहाँ पर यह लगा। दूसरी बात कि इस उम्मीद से कि युद्धोपरांत वो जो क्षेत्र चाह रहा है लंदन की गुप्त संधि के अंतर्गत इटली को वो इटली को वो मिलने वाला है, वो आप क्या करते हो, पूरे जी जान से सब कुछ आप इटली के संसाधन, जन धन सब कुछ आप क्या करते हो कि झोंक देते हो। ऐसी स्थिति में क्या होता है कि युद्ध जब समाप्त हो जाता है, मतलब इटली तो यह सोचकर सब कुछ वो झोंक देता है उस युद्ध में कि चलो ठीक है अभी नुकसान होगा, लेकिन युद्धोपरांत जो क्षेत्र हमें मिलेंगे उससे हम समस्त नुकसानों की भरपाई कर लेंगे। उसने पूरी जो है ताकत लगा, पूरे जन धन सब कुछ लगा दिया, लेकिन युद्धोपरांत क्षेत्र मिला नहीं। क्षेत्र मिला नहीं तो उसकी जो माली हालत, उसने इटली में जो सब कुछ झोंक दिया था उसका कोई भी रेमिटेंसेस नहीं मिला था। इस वजह से क्या होता है कि एक तरह से बहुत ही जो है कह सकते हैं कि वहां पे इटली के जो माली हालात है वो माली हालात बहुत ही खराब हो चुका होता है। और आप इतना समझ जाइए कि 1917 में इसी प्रथम विश्व युद्ध के समय में क्या होता है कि वहां पर अगर आप देखिए तो आपको ये पता चलेगा कि उस युद्ध की अगर हम बात करें तो वहां पर उस युद्ध के दौरान क्या होता है कि आप वहां पे देख रहे हैं कि उस युद्ध के दौरान वहां पर एक प्रकार से क्या होता है कि जो इटली की स्थिति है ना, इटली की स्थिति जो है वो क्या होता है कि एक प्रकार से जीत तो जाते हो, लेकिन इटली युद्ध के दौरान जो आपने इतना धन जन जो आपने इन्वॉल्व कर दिया था उस वजह से माली हालात बहुत खराब थे। तो युद्धोपरांत जो इटली का सिचुएशन था, ये ध्यान रखिएगा, विजेता राष्ट्र था, लेकिन माली हालात बहुत ही खराब थे। अब जब खराब होगा तो इसमें क्या होगा, अब देखिए कुछ बातें एकदम गौर से समझिए कि, कि जो इटली की जो मतलब सरकार थी, जो सत्तासीन सरकार थी, वो युद्ध में शामिल होना चाह रही थी, लेकिन वहां का जो रशियन रिवॉल्यूशन की वजह से जो एक समाजवादी विचारधारा वाला एक जो ग्रुप जो है इटली में क्रिएट हो गया था, जो जन्म ले लिया था, वो क्या कर रहा था कि वो विरोध कर रहा था, वो इटली की सरकार को कह रहा था कि आप इस युद्ध में भाग बिल्कुल मत लीजिए, ये इटली के लिए जो है बहुत ही नुकसानदायक होगा। ठीक है, उन्होंने ये बात कही, लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो वहां पर जो है आप देखिएगा कि वो सिचुएशन जो है वहां पर वो हैंडल्ड नहीं होता है। ठीक है, यानी कि समाजवादी ने उसने ये कहा था सत्तासीन सरकार को जो युद्ध में भाग लेने को उद्धत थी कि युद्ध में इटली को भाग लेना नहीं चाहिए, इससे इटली को नुकसान होना है, और युद्धोपरांत जो परिस्थितियां थी उसमें सचमुच में अगर देखा जाए तो स्थिति बहुत ही खराब थी। किसकी जो है वो इटली की, ठीक है, इटली की स्थिति खराब थी। और एक तरह से कह सकते हैं कि जो समाजवादी जो कह रहे थे कि युद्ध इटली के लिए नुकसानदायक होगा, ये अंततः सत्य सिद्ध हुआ। और जो लोग वहां पर निराश थे, हताश थे, उन्हीं हताशाजनक निराशाजनक परिस्थितियों में समाजवाद धीरे-धीरे क्या करता है कि वहां पर अपना असर दिखाने लगता है, ठीक है। 1919 में जो सत्तारूढ़ सरकार होती है वो सरकार वो क्या करती है कि वो त्यागपत्र दे देती है। त्यागपत्र देने के बाद फिर क्या होता है कि वहां पर आप देखिएगा कुछ समय के लिए साम्यवादी या समाजवादी जो सरकार है या विचारधारा है उस विचारधारा का बोलबाला होता है। लेकिन क्या होता है कि समाजवादी विचारधारा भी जो है जब धीरे-धीरे अपना एक प्रकार से समझे, ठीक है, उसका प्रभाव बढ़ता जा रहा था, लेकिन वो सही नेतृत्व दे पाने में वो भी सफल नहीं रहा। इधर क्या होता है कि समाजवादी विचारधारा से जो एक प्रकार से जो पूंजीपति थे, जो पढ़े लिखे लोग थे कुछ, ठीक है, जो जमींदार वगैरह थे, वो सब सशंकित होने लगे। उनको ये लगने लगा कि अगर ये समाजवाद या साम्यवाद जो है अगर इटली में अपना प्रभाव जो है जमाने लगेगा तो निजी संपत्ति का ह्रास हो जाएगा। जितने भी पूंजीपति वर्ग हैं, जमींदार हैं, बुद्धि, अ, ब-, मतलब बुद्धिजीवी या पढ़े या जो पैसे वाले लोग हैं, उन सब की स्थिति खराब होने वाली है। तो इस वजह से क्या करता है कि इन्हीं परिस्थितियों में फिर क्या होता है कि बेनेटो मुसोलिनी जैसी एक शख्सियत उभर कर सामने में आता है, ठीक है। बेनेटो मुसोलिनी की अगर हम बात करें तो ये ध्यान रखिएगा वो खुद भी पहले एक समाजवादी था, ठीक है, और समाज, लेकिन उस, उस वो समाजवाद को क्यों उस ग्रुप से वो बाहर कर दिया जाता है, उसका रीजन ये होता है कि ये जो बेनेटो मुसोलिनी था वो भी युद्ध का समर्थक था। यानी कि आप एक तरह से समझिए सत्तासीन सरकार युद्ध चाह रही थी, युद्ध में भाग इटली को शामिल कराने के लिए तैयार थी, ठीक है ना। तो जो समाजवादी लेकिन चाहते नहीं थे ऐसा, है ना, समाजवादी तो इस तरह नहीं चाह रहे थे। तो ऐसी स्थिति में क्या था कि इनको जो है एक तरह से समाजवादी वो चाह नहीं रहे और इटली जो है, सॉरी मुसोलिनी, वो समाजवाद का एक प्रकार से सदस्य होने के बावजूद भी वो क्या चाह रहा है, समाजवाद कह रहा है कि नहीं, समाजवादी कह रहा है कि नहीं इस युद्ध में शामिल नहीं होना चाहिए। लेकिन मुसोलिनी समाजवादी संगठन का वो सदस्य होते हुए भी वो सत्तासीन सरकार के इस विचारधारा के साथ था कि आपको मतलब देश को, इटली को उस युद्ध में शामिल होना चाहिए।
तो क्या होता है कि जो साम्यवादी जो संगठन होता है वो संगठन जो है वो क्या करता है कि बेनेटो मुसोलिनी को अपने संगठन से बाहर कर देता है। और वो समय एक समाचार पत्र रहता है वामपंथी या समाजवादी विचारधारा से, उसका वो संपादक रहता है बेनेटो मुसोलिनी। तो बेनेटो मुसोलिनी जो है वो क्या करता है, उसको वहां से भी हटा दिया जाता है। हटा दिया जाता है तो वो उसके अंदर इतना क्रोध आता है, गुस्सा आता है, ठीक है, वो रूस को फिर जो है वो क्या है कि सोवियत संघ का भी विरोधी हो जाता है, साम्यवादी विचारधारा के भी वो क्या हो जाता है, विरोधी हो जाता है। तो अब यहां पे देखिए क्या है कि पहले समाजवादी, लेकिन वो उसका विरोधी हो जाता है। और समाजवाद जो सत्तासीन सरकार थी उसके त्याग पत्र दिए जाने के बाद जो एक नया विकल्प वहां की जनता जो त्राहिमाम थी, जो परेशान थी, उसको जो एक नया विकल्प दिया था समाजवादी, लेकिन समाजवादी उसको सही नेतृत्व नहीं दे सके। तो एक प्रकार से शून्यता की फिर स्थिति थी, वैक्यूम की स्थिति थी, लोग निराशा, निराश थे, हताश थे, अभी भी उनकी जो निराशा थी वो खत्म नहीं हुई थी। तो इन्हीं परिस्थितियों में फिर क्या करता है कि फांसीवाद के बेनेटो मुसोलिनी आता है और बेनेटो मुसोलिनी वो क्या करता है कि वो अपनी विचारधारा के साथ आता है और वो दिखाता है, वो बताता है कि कैसे वो मतलब कह सकते हैं कि, कि कैसे इटली को उस निराशाजनक के वातावरण से बाहर निकाल सकता है। इसीलिए ये ध्यान रखिएगा कि फांसीवाद का उद्देश्य जब पूछा जाएगा, उद्देश्य क्या है, वो उद्देश्य है इटली से, ठीक है, इटली से क्या करना कि इटली में व्याप्त जो की भावना है उस निराशा की भावना से बाहर निकालना, ठीक है, निराशा की भावना से बाहर निकालना पहली चीज। दूसरी बात कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद इटली के स्वाभिमान को जो ठेस पहुंचाया गया था उस स्वाभिमान को वापस लाना, ठीक है। तीसरी बात कि इटली को क्या करना कि विश्व की या अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में एक बार फिर से उसके गौरवपूर्ण जो उसका अपना एक असर रहा है। भाई रोम जो था वो तो एक सभ्यता, एक तो कह सकते हैं कि यूरोप की पूरी सभ्यता और संस्कृति को कह सकते हैं कि एक द-, एक दिशा देने वाली सभ्यता थी। तो उस सभ्यता तो इतना अपना एक गौरवशाली अतीत रहा था, इस वजह से इटली का, रोम का अपना एक कह सकते हैं कि उसके अपना एक असर था। वो असर को वापस लाना फांसीवाद का जो है वो क्या हो जाएगा, उद्देश्य हो जाएगा। तो आप ये बात अच्छी तरह से समझ रहे हो ना कि किन उदय होता है, ठीक है ना। तो ये सारी बातें जो है यहां पर, तो अगर हम फांसीवाद के उद्देश्य की बात करें तो वो उद्देश्य क्या है ये समझना बहुत ही जरूरी है, ठीक है ना। अच्छा, अच्छा एक चीज और देखिएगा, एक चीज और इसको थोड़ा सा जो ये फासिस्ट वर्ड है ये वर्ड को थोड़ा और हम एक्सप्लेन कर दें कि इसमें हुआ क्या था कि जो, जो साम्यवादी थे ना, वो साम्यवादी जो है, साम्यवादी ये निराश इटालवी जनता का सही नेतृत्व नहीं कर सके। ठीक है, इटालवी जनता का सही नेतृत्व नहीं कर सके। ठीक है, तो जो वैक्यूम की स्थिति उत्पन्न हुई, जो वैक्यूम की स्थिति उत्पन्न हुई, ठीक है, जो वैक्यूम की स्थिति उत्पन्न हुई, ये ध्यान रखना है, उसी का लाभ उठाया, लाभ उठाया किसने? बेनिटो मुसोलिनी ने, बेनिटो मुसोलिनी ने। ठीक है, तो इस सब की वजह से वहां पर जो कह सकते हैं कि बहुत सारे ऐसे जो है कह सकते हैं कि जो एक अफरा तफरी का माहौल था, उन्हीं परिस्थितियों में क्या होता है कि एक विचारधारा, एक संगठन वहां पे स्थापित होता है और उस संगठन को ही फेसियो कहा जाता है, ये ध्यान रखना है। ठीक है, उस संगठन को विनाशकारी जो तत्व थे, ठीक है, इन सब की वजह से जो विनाशकारी जो एक तत्व वहां पर विनाशकारी स्थिति उत्पन्न हो गई थी, इसी का सामना, सामना करने के लिए, ठीक है, इसी का सामना करने के लिए तब क्या होता है कि ये ध्यान रखना है कि वहां पर प्रतिरोधी संगठन बनने लगा के लिए प्रतिरोधी संगठन बनने लगा, जिसे क्या कहा गया? फैसियो, फैसियो कहा गया, जिसे कहा गया फेसियो। और फेसियो का जो सदस्य होता था, इसका मेंबर्स जो है वो क्या कहलाया? फासिस्ट। ठीक है, उसका जो मेंबर है वो फासिस्ट कहलाया। और इसकी जो विचारधारा है, इसकी जो आइडियोलॉजी है, वही कहलाया फासिज्म। फासिज्म या फासीवाद कहा गया। ठीक है, समझ में आ गया कि फासीवाद क्या है, वो वर्ड कहां से आया, ठीक है ना, ये सब आपको जो है ध्यान में रखना है। हमने बहुत ही आसानी से जो है ये सारी बातें हमने आपको समझा दिया। ठीक है, तो फासीवाद का जो है वो फांसी शब्द जो है वो कहां से निकला ये आपको समझना है। ठीक है ना, तो फासीवाद लिख लिया। अब जैसे देखिए फासीवाद ये जो है इसके अगर हम विशेषताएं और विशेषता की बात करें, ठीक है, तो ये उग्र राष्ट्रवाद की बात करेगा। उग्र राष्ट्रवाद, इसको कहेंगे फर्वेंट, फर्वेंट नेशनलिज्म की बात करेगा। ठीक है, फासीवाद में उग्र राष्ट्रवाद और क्या होगा, बुद्धि और तर्कवाद का विरोध होगा। बुद्धि व तर्कवाद का विरोध होगा। बुद्धि व तर्कवाद का विरोध होगा। इसमें बुद्धिज्म या रीजन और लॉजिक की बात नहीं की जाएगी। ठीक है, इसमें क्या होगा, प्राचीन इतिहास व संस्कृति का यशोगान करना, प्राचीन इतिहास व संस्कृति का यशोगान करना। ठीक है, ये सब जो है फासीवाद की विशेषताएं हैं। ठीक है, इन विशेषताओं को अगर हम, ठीक है, इसके पहले भी कुछ बातें और बताई थी, वो चीज अगर आप इसको वहां ले जाना चाहते हैं, ठीक है ना, तो यहां पर देखिए, ठीक है, अब देखिए ये हमने आपको बताया था कि नागरिक या व्यक्ति की गतिविधियों पर पूर्ण नियंत्रण है, एक दलीय शासन की व्यवस्था, कठोर सेंसर व्यवस्था, गुप्त पुलिस, शासन में सारी शक्ति अंतर, शासन शासक में सारी शक्ति अंतर्निहित है। इसी में उग्र राष्ट्रवाद, बुद्धि व तर्कवाद का विरोध, प्राचीन इतिहास व संस्कृति का यशोगान करना, ये सब के सब जो है वो क्या हो जाएगा कि ये इसकी विशेषताएं हो जाएंगी। ठीक है, लेकिन फासीवाद का उद्देश्य क्या था ये हमको समझना है। ठीक है, अब हम लोग लिखते हैं फासीवाद के उद्देश्य क्या था।
फांसीवाद का उद्देश्य यानी ऑब्जेक्टिव्स, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ फासिज्म। ठीक है, फांसीवाद का जो उद्देश्य था वो उद्देश्य क्या था? ये जो है इसको आप पहला जो है इटालवी जनता में व्याप्त हीन भावना को दूर करना। ठीक है, इटालवी जनता में व्याप्त हीन भावनाओं को दूर करना। ठीक है, दूसरी बात क्या होगी? इटली कोई को आर्थिक, इटली को आर्थिक संकट से बाहर निकालना। तीसरा, इटली को, इटली को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खोई हुई, खोई हुई प्रतिष्ठा को वापस लाना। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इटली को, इटली को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खोई हुई प्रतिष्ठा वापस को वापस दिलाना या वापस लाना। ठीक है ना। चौथी बात होगी इटली के गौरवशाली अतीत, अतीत का, का ठीक है, इटली के गौरवशाली अतीत का यशोगान करना। ठीक है, ये सब जो है फांसीवाद का उद्देश्य हो जाएगा। ठीक है, और क्या हो जाएगा? और साम्यवाद की जो शक्ति थी, साम्यवाद है ना, साम्यवाद की शक्तियों को रोकना, इटली में बढ़ने देने से रोकना, यानी फांसीवाद साम्यवाद का धुर विरोधी होगा, ये ध्यान रखिएगा। पांचवा हो जाएगा साम्यवाद के बढ़ते प्रभाव को रोकना, साम्यवाद के बढ़ते प्रभाव को रोकना, ठीक है, ये सब फांसीवाद का क्या हो जाएगा, उद्देश्य हो जाएगा। ठीक है, साम्यवाद के बढ़ते प्रभाव को रोकना यानी निजी इस, इसी का एक निहितार्थ ये होगा, क्योंकि साम्यवाद निजी संपत्ति का विरोधी है। आपको मालूम है उत्पादन के समस्त साधन का वो सार्वजनिकरण करने की बात करते हैं, पूंजी के सार्वजनिकरण की बात करते हैं, यानी किसी व्यक्ति या निजी संपत्ति का विरोधी है। ये साम्यवाद जो है निजी संपत्ति का विरोधी है, विरोधी। रोकना कहने का मतलब अर्थात निजी संपत्ति की रक्षा करना, अर्थात निजी संपत्ति की रक्षा करना। ठीक है, इसमें शक्तिशाली सैन्य संगठन बनाना है, सब ये सब आ जाएगा जो शक्तिशाली सैन्य संगठन। ठीक है, ये सब हो जाएगा फांसीवाद का उद्देश्य। ठीक है, अब अगर हम बात करें कि फांसीवाद के उदय के कारण क्या थे, है ना, तो फांसीवाद के उदय का कारण क्या होगा, तो आप देखेंगे कि पेरिस शांति सम्मेलन में जो है वो जो कामना के साथ गया था, यानी युद्धकालीन परिस्थितियों में लंदन की गुप्त संधि के अंतर्गत उसके साथ जो वायदे किए गए थे वो युद्धोपरांत उस वायदे का पूरा नहीं होना, ये फांसीवाद के उदय का एक बहुत बड़ा कारण बन जाएगा। दूसरा कारण क्या होगा कि जो प्रथम विश्व युद्ध की वजह से इटली के जो माली हालात बहुत खराब हो चुके थे, उस माली हालात को जो है वो क्या करना, एक प्रकार से कह सकते हैं कि उस, उससे, उससे देश को बाहर निकालना। ठीक है, ये एक प्रकार से कह सकते हैं कि, कि आ, मतलब जो खराब परिस्थिति थी उसने इसके उदय की पृष्ठभूमि को तैयार किया। ठीक है, तीसरी महत्वपूर्ण बात यहां पर क्या होगी कि जो मतलब प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जो रशियन रिवॉल्यूशन हुआ था उसकी वजह से साम्यवाद समाजवाद का जो प्रभाव बढ़ रहा था इटली में, उस प्रभाव को रोकना भी जो है वो क्या है कि इसके उदय का कारण बना। यानी कि जो बढ़ते प्रभाव थे उसमें क्या हुआ ना कि जब साम्यवाद का प्रभाव बढ़ने लगा, निजी संपत्ति का विरोधी है, तो पूंजीपति वगैरह सब क्या हो जाएंगे, सशंकित हो जाएंगे। उनको लगने लगेगा कि अरे ये समाजवादी और साम्यवादी अगर अपनी सरकार बना लिया और अगर वो आ जाएंगे तो फिर क्या है, उनकी सारी व्यक्तिगत संपत्ति नष्ट हो जाएगी, सबका सार्वजनिकरण कर दिया जाएगा। तो इस वजह से वो क्या करेंगे, बेनिटो मुसोलिनी जो है कह सकते हैं कि उस जैसे कर्मठ व्यक्ति को जो है वो क्या करेगा, वो उसको प्रश्रय देगा। तो साम्यवाद का जो प्रभाव बढ़ा और उसकी वजह से जो पूंजीपति सशंकित हुए, उन पूंजीपतियों के द्वारा कह सकते हैं कि फांसीवादी ताकत को जो है वो क्या है कि प्रश्रय दिया जाता है, उसको शेल्टर, उसको सपोर्ट किया जाता है। तो इस वजह से भी उसका क्या होता है कि वो उदय का एक बहुत बड़ा कारण बन जाता है। और एक बहुत बड़ा कारण जो है ध्यान रखिएगा वो रहेगा वही हेगेल की विचारधारा। हेगेल की जो विचारधारा थी वो फांसीवादी विचारधारा से मिलती जुलती थी। हेगेल भी ये कहता था कि राज्य जो है वो इस धरती पर ईश्वर का, ईश्वर का एक पार्थिव रूप है, ईश्वर का एक अर्थली जो है उसका एक फॉर्म है, उसका, उसका एक रूप है, ठीक है। इसलिए वो क्या है कि वो जो कहेगा उसके आदेशों का पालन करना जो जनता है उसका फर्ज है। जनता की जो उत्कट देशभक्ति है, उसका जो फर्वेंट जो है, जो पैट्रियोटिज्म है, वो इस बात से सिद्ध होता है कि वो शासक के कहे जो बातें हैं उन बातों का वो कितनी निष्ठा के साथ अनुपालन करता है। अगर नहीं कर रहे हो तो इसका मतलब है कि आप में देशभक्ति की भावनाएं नहीं है। तो ये सारी जो बातें हैं इस तरह की, ये ध्यान रखिएगा, ये जो है फांसीवाद के उदय का एक बहुत बड़ा कारण बन जाएगा। तो कल के क्लास में हम फांसीवाद के उदय के कारण का विश्लेषण करेंगे, ठीक है। तो आज के क्लास में उम्मीद करता हूं कि ये पूरी बात आपने सरलता से, बहुत ही सहजता से समझ लिया। कल हम लोग देखेंगे कि फांसीवाद के उदय का क्या कारण है, ठीक है। तो फिलहाल आज इतना ही, फिर मिलते हैं हम लोग कल इसी विषय के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।